So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपने लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। आपके लिए गाइस आपकी destiny में क्या लिखा हुआ है, आने वाला जो आपकी जो टाइम है, ठीक है, उसमें आपके लिए आने वाले समय में ऐसा क्या है जो घटित होकर ही रहेगा, आप उसको चेंज नहीं कर पाओगे, ओके, आपकी destiny में ही लिखा हुआ है ये। सो गाइस, फर्स्ट पाइल यहाँ पे कम्युनिटी कार्ड है और अगर जो आपकी नेम सॉरी बर्थ मंथ है, ओके, सो वो है जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर और नवंबर, तो आप फर्स्ट पाइल चूज कर लीजिए। सेकंड पाइल यहाँ पे guys the caring connection card है और जो आपके बर्थ मंथ है वो है फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर, तो आपके लिए सेकंड पाइल है। सो दोनों ही पाइल्स में से कुछ चूज कर लीजिए अपने लिए, ओके। टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन में है, ओके। एंड अगर आपको गाइस पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफ कोर्स सबसे पहले तो आप लोग इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हैं। एंड ऑल्सो गाइस इस रीडिंग को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग आपको बता ही दिया, एंड यस कैसे क्रिस्टल बाय करना है वो भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही डीएम करना, ऑल्सो कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो, ओके। सो स्टार्ट हैं गाइस फर्स्ट पाइल से आपकी रीडिंग को। सो फर्स्ट पाइल गाइस, जिन जिन्होंने भी जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर, नवंबर ये वाली पाइल को पिक किया है, आपके बर्थ मंथ इनमें से हैं, या फिर गाइस आपने कम्युनिटी कार्ड को चूज किया है, तो देख लेते हैं गाइस आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, ओके। आप लोग इस समय आपकी destiny में क्या लिखा है, आप लोगों की लाइफ में इस समय क्या आ रहा है यहाँ पे, ओके। सबसे पहली चीज़ तो गाइस कम्युनिटी कार्ड ही शो कर रहा है कि आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं आ, बहुत सारी खुशियाँ आ रही हैं, बहुत सारी अबंडेंस आ रही है, बहुत एंजॉय आप लोग आने वाले समय में करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में मतलब इन जनरल खुशियाँ आ रही हैं, बहुत सारी हैप्पीनेस, ओके। और यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में अगर आप इस टाइम गाइस मॉडलिंग के ऊपर फोकस करना चाहते हो, फैशन डिज़ाइनिंग, फैशन से रिलेटेड किसी वर्क एरिया में हो, तो गाइस आपके लिए बहुत अच्छा समय है, ठीक है। और लाइक आप डिज़ाइनर हो, ड्रेसेस डिज़ाइन करते हो, तो आपकी गाइस सैलरी इंक्रीमेंट होते हुए दिख रहे हो। मतलब अगर आप बिजनेसमैन हो, बिजनेस लेडी हो, तो वहाँ पे गाइस कपड़े का मतलब अगर आपका व्यापार है या फिर किसी भी वे में ब्यूटी पार्लर या गर्ल्स से रिलेटेड कोई काम है, ठीक है, तो उसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिलने वाली है, ओके। और अगर आपका बिजनेस है तो भी, ओके। और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है कहीं ना कहीं म्यूज़िक आपको बहुत हील कर सकता है आने वाले समय में। Music is important here, music के ऊपर ज़्यादा फोकस करो, म्यूज़िक कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है आपकी लाइफ में, ओके, आने वाले समय में। और यस, आप लोग इस चीज़ को एंजॉय करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। और यस, कहीं ना कहीं कुछ लोग अपने लुक चेंज करने वाले हैं गाइज, आपकी destiny में ये लिखा हुआ है, अपने लुक को ही चेंज करके रख देने वाले हो। मतलब आपका जो ड्रेसिंग सेंस कैसा है वो, लाइक आपका ड्रेसिंग सेंस फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा लाइक होता है ना नॉर्मल सूट वगैरह, ठीक है, सूट सलवार या फिर और बस ऐसे नॉर्मल कपड़े पहनते थे। अब आप ड्रेसेस को चूज़ करना भी स्टार्ट करोगे, उसी, उसी लिबास के साथ साथ ड्रेसेस भी पहनना स्टार्ट करोगे। मतलब होता है ना dresses, long dresses, maxi dresses होती हैं, तो वो थोड़ा सा आप मतलब अपने ड्रेसिंग सेंस में कुछ ना कुछ ऐड कर सकते हो। मतलब ये मेन चीज़ तो यही है कि कुछ ना कुछ ऐड एडिशन होता हुआ दिख रहा है आपके ड्रेसिंग सेंस के साथ, ओके, और चेंज हो रही है आपकी ड्रेसिंग सेंस। सो यस, ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। सेवन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। बाकी यहाँ पे आप पार्टीज अटेंड कर सकते हो आने वाले समय में। किसी की marriage पार्टी है, किसी की रिसेप्शन है, लाइक किसी का बर्थडे पार्टी है, तो यस, ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है। और आपकी destiny में और क्या लिखा है टैरोट के थ्रू देख लेते हैं, ओके। क्या लिखा है गाइज आपकी destiny में, आपकी किस्मत में क्या लिखा हुआ है यूनिवर्स ने। सबसे पहले गाइज डेथ कार्ड है, ट्रांसफॉर्मेशन है गाइज, चेंज है। मैंने बोला ना कि आप इस समय सेलिब्रेशन, बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ में चेंज भी कर सकते हो। और यहाँ पे जजमेंट आ रही है, that's the reason, okay. Judgement की वजह से ही ये सब चीज़ें होते हुए आपको दिखेंगी, okay. Seven of cups card है यहाँ पे, amazing. Eight of cups card के एनर्जीज हैं यहाँ पे। किंग ऑफ वॉन्ड्स कार्ड है और लास्ट कार्ड क्या है आपके लिए, फाइव ऑफ कप्स है यहाँ पे guys. Five of cups, seven of cups और एट ऑफ कप्स की एनर्जीज है। बॉटम ऑफ डेक गाइस आपके लिए मून कार्ड की एनर्जीज है। मिडल ऑफ द डेक यहाँ पे four of wands marriage card है यहाँ पे, ओके। सो सो गाइस यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो आप लोग अगर किसी रिलेशनशिप में हो तो वहाँ से आप लोग इस समय ऐसा लग रहा है मुझे कि आपके फैमिलीज नहीं मान रही हैं, कुछ ऐसी एनर्जीज यहाँ पे हैं। आप अलोन फील कर रहे हो, सिंगल सा फील कर रहे हो, ठीक है, सबके होते हुए भी अकेला फील करना। फाइव ऑफ कप्स कार्ड यहाँ पे है, ओके। और यस, ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रहा है, बट आपको कहा जा रहा है डोंट वरी, इस थॉट से मूव ऑन करिए। आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आते हुए दिख रहा है, चेंज आता हुआ दिख रहा है। आपके इमोशंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ फील करने वाले हैं और आपको कहा जा रहा है आपके सामने ना अब ऑप्शंस आने वाले हैं, आपको क्या चूज़ करना है क्या नहीं। ओके, ऑप्शंस के थ्रू ही आप सब कुछ कर सकते हो। आने वाले समय में destiny में आपके यही लिखा हुआ है, आपके सामने जो ऑप्शंस आएंगे ना उनमें से एक चूज़ करना, फिर उसके ऊपर वर्क करना, देन नेक्स्ट चूज़ करना, फिर उसके ऊपर वर्क करना। ओके, सो यस, ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। ऑल्सो गाइज यहाँ पे जजमेंट आपको देखने को मिलने वाले, आपको जजमेंट मिलने वाली है। ओके, यूनिवर्स की तरफ से आशीर्वाद यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। कुछ लोग, जो भी लोग गाइज यहाँ पे marriage के बारे में सोच रहे हैं, marriage चाहते हैं गाइज, उनको यहाँ पे marriage के रिगार्डिंग कोई ना कोई न्यूज़ देखने को मिल सकती है। ओके, और यस, कहीं ना कहीं गाइस आपकी लाइफ में कुछ हिडन ट्रुथ्स जो हैं आपसे रखे गए हैं वो यहाँ पे सामने आते हुए दिख रहे हैं। ओके, हिडन ट्रुथ्स। और यस, कहीं ना कहीं गाइस यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन तो है यहाँ पे, हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन तो है यहाँ पे। सेलिब्रेशंस भी है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे marriage की ही एनर्जीज आ चुके हैं तो सेलिब्रेशन तो होते हुए दिख रहे हैं। ओके, और ऑल्सो आपके जो destiny में आने वाला समय में यहाँ पे आपको कहा जा रहा है अगर आप कहीं ट्रैवल करना चाह रहे हो, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल वो यहाँ कर सकते हो। अगर आप लोग फॉरेन जाने के लिए ट्राई करो वो यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। तो यस, ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। बाकी आपके लिए guys Sagittarius sign, Scorpio sign, आप लोग अपने एक पावर में आने वाले हो गाइस, एक fire power, okay, fire fire energies में। ओके, लाइक आपके लिए एरीज, लियो, सेजिटेरियस राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है और Cancer, Scorpio, Pisces most important राशियाँ हैं यहाँ पे। पाइसेस और कैंसर मोस्ट इंपॉर्टेंट राशियाँ। ओके, एंड यहाँ पे गाइज यही है, बाकी और देख लेते हैं क्या आपके लिए कार्ड्स के थ्रू एनर्जीज आती हैं। सो ब्लॉसमिंग अबंडेंस की एनर्जीज है गाइज यहाँ पे आपकी लाइफ में ना बहुत सारी money अबंडेंस आने वाले, बहुत सारी खुशियाँ आप लोग अट्रैक्ट करने वाले हो। ओके, ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं और यस, ये सब चीज़ें होंगी और अनएक्सपेक्टेडली ही होने वाली हैं आपकी लाइफ में, एकदम से होने वाला है ये जो ब्लॉसमिंग अबंडेंस की एनर्जी एकदम से अनएक्सपेक्टेडली होगा गाइज। ओके, मतलब आपको नहीं पता होगा कि यस मेरी लाइफ में वो अबंडेंस आने वाली है, नो, एकदम से फॉर एग्जांपल आप एक बिजनेसमैन हो, बिजनेस लेडी हो, ठीक है, और आपकी तरफ आपको नहीं पता कब कौन सा क्लाइंट आ जाए, है ना, और एकदम से आपकी तरफ कोई क्लाइंट आया और यस एकदम से उसकी तरफ से बहुत बड़ी अमाउंट आपको देखने को मिल गई, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें आपके साथ शॉकिंग इवेंट्स होने वाले हैं money से रिलेटेड, ओके। और यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं पर्सनल हीलिंग एंड हैप्पीनेस की एनर्जीज आते हुए दिख रही हैं। अ, बहुत ज़्यादा हीलिंग फील करोगे गाइस, पर्सनल हीलिंग आपके लिए आ रही है, बहुत सारी हैप्पीनेस आप लोग फील कर पाओगे अपने लिए, आपके लिए डोर्स ओपन हो चुके हैं, ओके। सो और देख लेते हैं क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। सो गाइस जो भी लोग फॉरेन ट्रैवल करना चाहते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत गुड न्यूज़ है। यस, बहुत अच्छी न्यूज़ है कि यस जो भी लोग जाना चाहते हैं, फॉरेन ट्रैवल करना चाहते हैं, ठीक है, कहीं दूर कहीं और जगह चाहे हो बट वहाँ ट्रैवल करने जाना चाहते हैं, चाहे अपने ही इंडिया में ही अलग स्टेट हो, ट्रैवल करना चाहते हो गाइज, यस डेफिनेटली आप लोग ट्रैवल कर सकते हो आने वाले समय में, ओके। आपके लिए ट्रैवलिंग यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कार्ड्स में, ओके। एंड ऑल्सो यहाँ पे जो भी लोग गाइस अपने हार्ट चक्रा को हील करना चाहते थे, डेफिनेटली यहाँ पे वो हीलिंग दिख रही है। फोर्थ चक्रा आर्केंजल राफेल है यहाँ पे, आपके हार्ट चक्रा की हीलिंग होते हुए देख पा रही हूँ मैं। The garden and the gate की एनर्जीज हैं, कहीं ना कहीं गाइज आपके लिए डोर्स ओपन होते हुए दिख रहे हैं, बट यस ये डोर ओपन कैसे होगा, आपके पास ही चाबी है इसकी और उसके थ्रू गाइज आपका ये डोर ओपन हो जाएगा, ठीक है। एंड आप इस इसके थ्रू वॉक कर सकते हो, वॉक अवे की एनर्जीज हैं, ओके। और यस गाइस यहाँ से आपके लिए जो नंबर्स इंपॉर्टेंट है वो है thirty number, three number, thirty eight, eleven, twenty nine, again eleven, eleven eleven की एनर्जीज आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं गाइज, ओके। और यस गाइस यही एनर्जीज हैं आपके लिए। Thirty four number, ten number, one number, three number, seven number, ये भी आपके लिए नंबर्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी गाइज और देख लेते हैं क्या एनर्जीज आपके लिए और आ रही हैं। वेट अ मिनट, ये कैसे हुआ? ओके ओके, अब इनको टिकाना guys it's not easy task, okay, but anyways मैं ये नहीं करूँगी, इसके ऊपर ऊपर अगर ज़्यादा ध्यान लगाऊंगी तो रीडिंग कैसे हो पाएगी, है ना। सो यस गाइस आपके लिए ना आ, मुझे ऐसा लग रहा है अनएक्सपेक्टेडली फॉरेन ट्रैवल आपका हो सकता है, अनएक्सपेक्टेडली आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल पे जा सकते हो, अनएक्सपेक्टेडली आपके हार्ट चक्रा की हीलिंग हो जाएगी और एकदम से ही मुझे ऐसा लग रहा है आपके लिए पर्सनल हीलिंग के रोड्स ओपन हो जाएंगे, ओके। एंड यस अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है, ब्लॉसमिंग अबंडेंस की ही एनर्जीज हैं। सो यस यहाँ से और एनर्जीज क्या आ रही हैं आपकी destiny, आपकी किस्मत और क्या लेके आ रही है, ओके।
Citrus fruit guys, okay. It is time to surrender to your unraveling. Allow the waking side to expand and illuminate you, okay. So guys आपको यहाँ पे कहा जा रहा है अगर आप किस चीज़ में उलझे हुए हो ना, किस सिचुएशन में उलझ गए हो, उसको छोड़ने की कोशिश करो, उसके ऊपर अलग से दोबारा बात करो, बट यस उसके ऊपर फोकस करो, ओके। एंड यस अलाउ करो the waking side to expand and मतलब आपकी आंखें खुलते हुए यहाँ पे दिख रहे हैं। एंड यस कैसे एलिमिनेटेड जगह होती है, ठीक है। सो ऑफ कोर्स आपको वहाँ पे जस्ट खींचा जाता है अपनी तरफ, ठीक है, लाइट्स के थ्रू या और बहुत सारी चीज़ों के थ्रू। बट यस यहाँ पे आपके लिए कहीं ना कहीं एक्सपैंड करना गाइस, अपने आप को एक्सपैंड करने के लिए कहा जा रहा है, ओके। बढ़ाओ, अपने आप को बढ़ावा दो, अपनी चीज़ों को बढ़ावा दो, अपने आप को सेल्फ केयर करो, सेल्फ लव शो करो, ओके। और ये सन व्हील की एनर्जीज आई हैं आपके लिए। Make sure to catch your breath. So I think आप बहुत टायर्ड हो तो आपको थोड़ा सा सांस लेने की ज़रूरत है और आपको यही गाइड किया जा रहा है कि yes make sure to catch your breath. अपने सांस को कैसे आप लोग कैच करते हो, ठीक है, उसके ऊपर फोकस करो, ठीक है। और yes you are in for an unexpected journey. So guys आप इसके थ्रू अनएक्सपेक्टेड जर्नी स्टार्ट कर दोगे अपनी लाइफ में। और यस यहाँ से और क्या एनर्जीज आ रही हैं यहाँ पे गाइस, कैंसर कर्क राशि आई है तो of course call yourself back from all space and time. I to feel, sense and reflect on the oceans of your presence within. Okay, I think guys आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि आप खुद को कॉल करो, ठीक है, call yourself back in from all space and time. So अपने स्पेस और टाइम, मतलब मैं यहाँ पे यही कहूँगी अपने लिए समय निकालो। ये कार्ड आपको बस यही बोलना चाहता है, अपने लिए समय निकालो। आपका समय अमूल्य है, आपके लिए ही बना है, आप जो करना चाहते हो अपने समय में करो, ठीक है। ये किसी का के लिए नहीं है, ठीक है, ये खुद के आपके लिए ही समय है, ओके। और यस कहीं ना कहीं गाइज आपकी लाइफ में आपके पार्टनर आ सकते हैं। Enter into a depths of intimacy, intimacy यहाँ पे कायम हो रहेगी, ठीक है। इंटीमेसी की एनर्जीज यहाँ पे हैं आपके पार्टनर के साथ। और yes where the seeds of your desire will be nourished, okay. So यहाँ पे यही एनर्जीज आपके लिए ये दिख रही हैं, ओके। सो लास्ट में गाइस हम देख लेते हैं आपके लिए और क्या एनर्जीज आ रही हैं, गाइडेंस क्या है आपके लिए अच्छे से। ओके, गाइडेंस के लिए क्या एनर्जीज है आपकी destiny और क्या लेके आ रही है आपकी लाइफ में। उससे पहले गाइस रीडिंग को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके सो गाइज आपकी destiny में और क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे मैरी मैगडलीन आई है। ओके सो आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं टीचर अवेकन्स की एनर्जी है, you have something important to share. So आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो शेयर कर सकते हो आप अपनी लाइफ में, ठीक है। फॉलो करिए अपने इनर कॉल को, अपने अंतर्मन को फॉलो करो, ठीक है। Don't let anything stop you. कहीं किसी भी चीज़ को रोकने मत दो, ठीक है। अपने आप को रोकने मत दो किसी चीज़ को, किसी पर्सन को। अगर आपको कुछ रोक रही है किसी चीज़ से, वो करो, ओके, काम उसको रोकने मत दो, ठीक है। एंड यस, लॉर्ड गणेशा आपके लिए आए हैं, भगवान गणेश यहाँ पे आपके लिए आए हैं, बप्पा आए हैं। बप्पा आपको यही बोलना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं अबंडेंस आ रही है बहुत सारी, ओके। आने वाले समय में इनफिनाइट अबंडेंस आपको फील होने वाली है। एंड यस, आपकी घर से, आपकी लाइफ से ऑब्स्टेकल्स यहाँ पे रिमूव की जा रही हैं, ओके। ऑब्स्टेकल्स के लिए यहाँ पे कोई जगह नहीं है, ओके, आपकी लाइफ में अब। एंड यस, उसको ख़त्म किया जा रहा है। सो स्पिरिचुअल जो आपके सपोर्ट है एंड यस जो स्पिरिचुअल कनेक्शंस है वो इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं। ऐसे लोगों से आपकी बातचीत इंक्रीज हो रही है जो स्पिरिचुअल हैं, ओके। और यस, और क्या गाइडेंस है गाइस आपके लिए? यस, वाओ। सो यहाँ पे वाइट ईगल आए हैं, एंसेस्टर स्पिरिट्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, और ये शो कर रहे हैं कहीं ना कहीं आपको अपने लीनेज से कनेक्ट होने के लिए कहा जा रहा है, कनेक्ट टू your lineage, है ना। सो यस, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं अपने जो पूर्वज हैं उनसे कनेक्शन फील करने के लिए बोला जा रहा है यहाँ पे इस रीडिंग के through. And yes, family wound और pattern can be heal now. So जिससे आपका फैमिली का चला आ रहा पैटर्न है, जहाँ जो वाउंड है कोई, वो यहाँ पे हील हो रहा है, ओके। हॉरस आए हैं कहीं ना कहीं आपके लिए कॉस्मिक गेटवे ओपन होता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में। आपको यहाँ पे यही कह सकती हूँ कि यस, आपके जो थॉट्स हैं वो बहुत मैग्नेटिक हैं एंड पावरफुल हैं, ओके। एंड ऑल्सो यहाँ पे मिरेकुलस चेंजेस आपकी लाइफ में आते हुए दिखेंगे आपको। सो ये चीज़ें हैं गाइज आपके लिए। बाकी मैं यही कहूँगी आपके लिए गेट भी ओपन हो चुका है, सो जल्दी जल्दी जो मैनिफेस्ट करना है कर लो जल्दी से, ओके। और काली माँ आई है बॉटम ऑफ डेक, वाओ।
सो गाइस यहाँ पे तो ये तो शो करते हैं गाइस अपने डर को काबू रखो, डर से लड़ो, ओके, एंड फेस करना सीखो। फॉर एग्जांपल, है ना, फेस करना सीखो अपने डर को। एंड ऑल्सो यहाँ पे आपको यही शो किया जा रहा है कहीं ना कहीं गाइस, ओके, कि आपकी लाइफ में मेजर स्पिरिचुअल चेंजेस आने वाले हैं। Major spiritual changes are unfolding. This is your chance to soar. ये आपका चांस है आगे बढ़ने का, सोर करने का, ओके। सो यस, ये एनर्जीज हैं आपके लिए। बाकी गाइज I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी, है ना, आपकी destiny के रिगार्डिंग, आपकी किस्मत में क्या लिखा है उसके रिगार्डिंग, ओके। बाकी आपके विषय की। सो एनीवेज गाइज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, राधे राधे। एंड अगर आपको गाइज कोई पर्सनल रीडिंग लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही डीएम करना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। और जो आ, मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि यस, जो लोग भी क्रिस्टल बाय करना चाहते हैं वो यहाँ पे मुझे आप डीएम कर सकते हो। ऑल्सो मुझे यहाँ पे भी आप लोग मैसेज कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, take care, bye guys.
So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आपकी destiny में क्या लिखा हुआ है, आपकी किस्मत आने वाले समय में क्या लेके आ रही है जो कोई भी आपसे छीन नहीं सकता है, ओके। मतलब ये होना ही होना है, ये होकर ही रहेगा। वो ऐसी क्या चीज़ें हैं जो होकर ही रहेंगी, ओके। सो यहाँ पे गाइस अगर आपकी जो बर्थ मंथ है वो है फरवरी, अप्रैल, जून, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर, मतलब आपका जन्म जब हुआ था उस वो महीना कौन सा था, ओके। सो महीने अगर इनमें से आते हैं तो आपके लिए सेकंड पाइल थी। और ये ऑल्सो गाइस यहाँ पे केयरिंग कनेक्शंस कार्ड है आपके लिए मेन पाइल की एनर्जीज, ओके। सो क्या एनर्जीज हैं आपके लिए, क्या आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हो यहाँ पे? सबसे पहली चीज़ तो गाइज यहाँ पे जो मुझे दिख रही है वो ये है कि आपकी लाइफ में गाइज यहाँ पे आपके पार्टनर, अगर आप रिलेशनशिप में हो, आप मैरिड हो, ठीक है, जो भी है आपके पार्टनर यहाँ पे आपकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा आने वाले समय में आपको खुशियाँ देने वाले हैं, आपको बहुत लव, केयर, अफेक्शन वो शो करने वाले हैं, आपके साथ वो घूमने फिरने का ट्राई कर सकते हैं, मतलब होता है ना वो प्लानिंग्स कर रहे हैं, आपको कोई गिफ्ट देने के बारे में सोच रहे हैं, यहाँ पे बुके है तो डेफिनेटली बुके दे दे सकते हैं आपको, ठीक है।
और यस ऐसा भी दिख रहा है जो भी लोग marriage करना चाहते हैं, यस marriage की एनर्जी है सेकंड पाइल आपके लिए। और जो भी लोग गाइस अपने लिए आ, कोई पार्टनर चाहते हैं, सोलमेट चाहते हैं, मतलब आप सिंगल हो इस समय, तो आपके लिए वो चीज़ें होते हुए दिखेंगी आपको, ठीक है। आपको सोलमेट मिल सकते हैं, आपके सोल फैमिली में से कोई ना कोई एंटर हो सकता है, ओके। फोर्टीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, also five number is also important for you. So ये एनर्जीज गाइस आपके लिए यहाँ पे दिख रही हैं। आपके पार्टनर बहुत केयर कर रहे हैं आपकी, ओके। आप कैसे रह रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या खा रहे हो, क्या पी रहे हो, ठीक है, वो सभी चीज़ें यहाँ पे उनकी तरफ से यहाँ पे केयर की जा रही है आपकी, ठीक है। और एनीवेज गाइस फोर्टीन नंबर, फाइव नंबर ये मैंने आपको बता ही दिया, या जनवरी मंथ, ओके, अप्रैल मंथ या फिर मई का महीना आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। सो destiny आपकी लाइफ में क्या लेके आ रही है गाइस, या फिर गाइस अभी से एक मंथ, चार मंथ और पाँच मंथ महीने, ओके। सो यस ये टाइमिंग आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, इतने वीक्स हो सकते हैं, इतने मंथ्स हो सकते हैं, इतने डेज हो सकते हैं, ओके। आपकी destiny, आपकी किस्मत क्या लेके आ रही है गाइस आने वाले समय में। सो यहाँ पे गाइस फूल कार्ड की एनर्जीज है, ओके। सबसे पहला ही कार्ड फूल कार्ड आ चुका है। और यहाँ पे guys page of swords card की एनर्जीज, ओके जी। और आगे और क्या एनर्जीज हैं आपके लिए, ace of pentacles, amazing. Second pile क्या लेके आ रही है आपकी किस्मत आपकी लाइफ में आने वाले समय में। सो, यहाँ पे कहीं ना कहीं page of sorry knight of swords है, पेज ऑफ स्वॉर्ड भी है यहाँ पे, नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स भी है, okay. King of pentacles card की यहाँ पे एनर्जीज हैं। और लास्ट कार्ड है यहाँ पे आपके लिए seven of cups card, bottom of deck the seven of wands, middle energies four of wands. Wow, first pile में भी फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड he middle of the deck आया था, तो यहाँ पे भी सेम एनर्जीज आई हैं, बट हाँ कार्ड सभी डिफरेंट है ज़्यादातर, बट हाँ page of swords I think first pile में आया था और yes seven of cups card भी आया था वहाँ पे। सो गाइज क्या होने वाला है आपकी किस्मत में, क्या लेके आ रही है आपकी किस्मत, ओके। जो राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius और Aries sign is important for you. बाकी यहाँ पे सभी के सभी एलिमेंट्स हैं, फायर है, एयर है, वाटर है, ओके, और अर्थ, अर्थ एलिमेंट भी है। सो सभी, सभी के सभी एलिमेंट्स हैं यहाँ पे। So yes anyways guys Aries sign important ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पे, मेष राशि, ओके।
सो आई थिंक गाइज आप लोग marriage करना चाहते हो अपनी मर्जी से शादी, मतलब अपनी लव कम अरेंज marriage करना चाहते हो, क्योंकि marriage की रीडिंग तो दिख रही है, बट यस आप लोग यहाँ पे लड़ते हुए भी दिख रहे हो। या ऐसा हो सकता है, आ, हाँ ऐसा भी हो सकता है जो मैंने बोला गाइज, ओके। और यस आपकी तरफ दो लोग आ रहे हैं, एक पर्सन तो एयर साइन के जो इस समय बहुत ग्रोथ देख रहे हैं अपनी लाइफ में ना, ग्रो कर रहे हैं, और दूसरा पर्सन गाइज जो होता है कि यस हो सकता है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं वो बिजनेसमैन है, बहुत अच्छी money अर्न कर रहा है, ओके। ये सेकंड पर्सन होता है। फर्स्ट पर्सन बहुत फास्ट वे में आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं, ओके। और ये फ्रीडम लवर है, बट हाँ थोड़े गुस्सैल भी दिख रहे हैं, ओके। सो एनीवेज गाइस ये चीज आपके लिए एनर्जीज, बट हाँ पैसा आपकी लाइफ में आ रहा है, अनएक्सपेक्टेड money आपको रिसीव हो सकती है आने वाले समय में। एंड सेवन सेवन नंबर आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, ओके। और ऑल्सो गाइज यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आपको इस समय बहुत ही ज़्यादा देख परख कर आगे बढ़ने की ज़रूरत है, बिकॉज आप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हो या फिर आपके पार्टनर बहुत तेज़ी से आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से धीरे धीरे चलो आगे बढ़ो अपनी लाइफ में, ओके। एंड ऑल्सो मैं आपको ये भी बता दूँ कहीं ना कहीं आप लोग कहीं ट्रैवल करने वाले हो, मैंने आपको पहले ही बोल दिया मेरी एनर्जी से ही है ना, बट आप कहीं ना कहीं ट्रैवल का प्लान ज़रूर कर रहे हो, ट्रैवल करते हो दिख रहे हो, सोलो ट्रैवल भी हो सकता है ये, ओके। और ऑल्सो कहा गाइज यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं आपके लिए करियर से रिलेटेड, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़, बट उनमें से कुछ अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी नेगेटिव हैं, कुछ बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हैं, ओके। और बट हाँ यहाँ पे आपकी निगाहें किसी एक चीज़ के ऊपर है तो वो तो आपको मिल के रहेगी, ओके। सो डोंट वरी, ये चीज़ें यहाँ पे मुझे दिख रही हैं टैरोट के थ्रू। आप कुछ रिसर्च कर रहे हो गाइस, कुछ सर्च करते हुए मुझे यहाँ पे दिख रहे हो आप लोग। आने वाले समय में किसी पार्टनर को अपने को सर्च कर रहे हो, स्टॉक कर रहे हो उसको, ठीक है, बहुत ज़्यादा, तो ये भी एनर्जीज हो सकती हैं यहाँ पे। स्टॉकिंग की भी एनर्जीज आ जाती हैं ओके इस रीडिंग में, रीडिंग्स में, ओके। सो यस यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज है, ओके। ओके गाइस कहीं ना कहीं आपको धार्मिक, आप लोग बहुत धार्मिक होने वाले हो आने वाले समय में, आपकी destiny में ही लिखा हुआ है, आप बहुत स्पिरिचुअल होते हुए दिख रहे हो। आपके लिए टेम्पल पाथ की एनर्जीज हैं, ओके। यहाँ पे ब्रोकन हार्ट के ना कहीं ना कहीं गाइस आपको हर्ट होता हुआ दिख रहा है, बट ये चीज़ें होनी ही थी, आपको यही कहा जा रहा है। भगवान की शरण में जाओ सब कुछ सही होगा, या आपको खुद ही किसी चीज़ से हर्ट हो रहा है, डोंट वरी, ओके। बिल्कुल हर्ट नहीं हो, अपने आप को, आपके ऊपर फोकस करो, अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करो। I know yes आपको हर्ट हुआ है, किसी ने आपका दिल तोड़ा है, चाहे पास्ट में चाहे अभी आपका ब्रेकअप हो चुका है, बट कुछ चीज़ें बंधी हुई थी ऐसे ही, ओके, या आपके और आपके पार्टनर के अंदर कुछ चीज़ बंधी हुई है, ओके, that's why आप दोनों एक दूसरे के साथ हो। आने वाला समय कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको धार्मिक प्रवृत्ति का बनाता हुआ दिख रहा है और ऑल्सो आपको कहा भी जा रहा है कि स्पिरिचुअल हो जाओ, स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पे चलो और कहीं ना कहीं अटैचमेंट्स को छोड़ो गाइस। अगर आप पास्ट लाइफ की चीज़ों से अटैच्ड हो ना तो उसको छोड़ने की कोशिश करो। और जो यहाँ पे आपको यही कहा जा रहा है, अपना रियल फेस शो करो, आप रियल में हो क्या, वो फेस शो करने की आपको ज़रूरत है, ओके। और यहाँ पे आपको कहा जा रहा है पास से कुछ चीज़ें ऐसी जुड़ी होती हैं हमारी लाइफ में जो ईज़िली नहीं जाती हैं, ओके। और उनको ख़त्म करने के लिए गाइस उस चीज़ को कंप्लीट करना पड़ता है जो चाहिए होती है, तो ऐसा कुछ यहाँ पे फील हो रहा है मुझे। और यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज हैं गाइस आपके लिए। सो गाइस कहीं ना कहीं आपका थर्ड आई चक्र ओपन हो रहा है आने वाले समय में, आपको पता चल जाएगा आपको फ्यूचर में क्या होने वाला है, ओके, अगर आपका थर्ड आई चक्र एक्टिवेट हो जाता है तो, ओके। यहाँ पे एंजल्स प्रोटेक्शन आपको मिल गई है, एंजल्स की प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड की गई है। और यस आपकी थर्ड आई चक्र यहाँ पे ओपन अप होता हुआ दिख रहा है मुझे। आपकी यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है आप फाइव डी वर्ड के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो, three D word, five D word, okay. और ट्वेल्व नंबर गाइस, जो नंबर्स इंपॉर्टेंट वो है twelve, five, three, nine, twenty three, forty four या फिर गाइस थर्टी फोर या फिर फाइव नंबर। और यस आप देख सकते हो गाइस बॉटम ऑफ डेक आया है door to personal healing and happiness की एनर्जीज आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आते हुए दिख रही हैं, बहुत सारे पीसफुल एनवायरनमेंट यहाँ पे क्रिएट होता हुआ दिख रहा है आपकी लाइफ में के आने वाले समय में। सो यस ये एनर्जीज है गाइस। बाकी यहाँ से देख लेते हैं क्या और एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए। सो, यहाँ पे गाइस सबसे पहली चीज़ तो हाइड्रेशन की ज़रूरत है। अगर आप पानी अच्छे से नहीं पीते हो अपने आप को हाइड्रेट करके रखो, ओके। और there is a more to store to a story than meets the eye, okay. So guys आपको कहा जाए जो दिख रहा है उससे भी बहुत गहरी बातें इस स्टोरी में हैं, ओके। और be mindful of what hides beneath the surface. So mindful रहो गाइस कि जो चीज़ें आपसे छुपाई गई हैं उसके regarding, okay. And don't create any issue and yes अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के ऊपर फोकस करो।
यहाँ पे आप अपने मम्मा के साथ बहुत अच्छा टाइम बिता रहे हो, आप अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छा आने वाले समय में टाइम बिताते हुए दिख रहे हो। Okay, wow guys, it's a wand making wow. So I think आप बहुत क्रिएटिव होते हुए दिख रहे हो आने वाले समय में, बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव एनर्जीज यहाँ पे मुझे फील हो रही हैं। And with a flick of focus you will come to see a vision realise. So yes, आपके लाइफ में कहीं ना कहीं अ, मैं यहाँ पे यही कहूँगी गाइज, आप जादुई चीज़ें आपके हाथों में आने वाली हैं। ओके, आपको इंट्यूशन आपकी बहुत हाई होते हुए दिख रहा है, आप बहुत पावरफुल बनते हुए दिख रहे हो आने वाले समय में। ओके, और ऑल्सो मैं यहाँ पे ये भी आपको बता दूँ, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपकी, अ, आपके लिए वॉन्ड क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। ठीक है, वॉन्ड क्रिएशन मीन्स या तो आप कर रहे हो अपने लिए, ठीक है, अपनी पावर्स के थ्रू, या फिर गाइज आप जस्ट जो भी आपको रॉ मटेरियल मिला उसके थ्रू वॉन्ड क्रिएट कर लिया एंड अपनी लाइफ में फोकस कर रहे हो अब, ठीक है, चीज़ें मैनिफेस्ट करने में। Star gazing guys, it's it takes a lot of courage to reach for the stars. ये बहुत समय लगाता है, कह, कह रहे बहुत समय लगता है अगर आपको तारों तक पहुंचना है, ठीक है, and to expand the self, but it is possible. Yes, कि अपने आप को अगर, अ, समझना है, अपने सेल्फ को एक्सपैंड करना है, ठीक है, अपने कॉन्शियसनेस को एक्सपैंड करना है, तो आपको यहाँ कहा जा रहा है कहीं ना कहीं ये पॉसिबल है अगर आप चाहते हो करवाना। ओके, ये पॉसिबल तभी है अगर आप चाहते हो, anyways it's not possible. Okay, and also guys bottom of deck क्या एनर्जीज हैं, यही बॉटम ऑफ डेक थी स्टार गेजिंग, बट हाँ आपको कहीं ना कहीं गाइस आप नाइट टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। ओके, नाइट टाइम की एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। सो, यहाँ से देख लेते हैं क्या और एनर्जीज आ रही हैं गाइज आपके लिए। बाकी आप इस रीडिंग को ज़रूर लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो ये सनत कुमारा एनर्जीज आई हैं, light activation. Okay, so shine your light guys, your internal guidance is coming through loud and clear. So yes, आपका जो अंतर मन की आवाज़ है, जो आपकी अंदर इंटरनल गाइडेंस है जो, वो लाउडली और क्लियरली आपको बहुत सारे मैसेजेस देते हुए दिख रहे हो। ओके, और यस, आपको अपने, अ, टैलेंट्स शो करने के लिए यहाँ पे फोकस पे लाया जा रहा है। और ऑल्सो यहाँ पे मदर मैरी हैं, वो शो कर रही हैं कहीं ना कहीं। Uh, let go of the need to be right, choose peace. Uh, mother, mother healing is possible at this time. So yes, mother healing इस समय पॉसिबल है आपके लिए. Okay, and yes, आपके लाइफ में कहीं ना कहीं मदर हीलिंग पॉसिबल है। और यस, आपको let go करने की ज़रूरत है गाइस चीज़ों को। ओके, जो भी चीज़ें सही हैं उसको सही रहने दो, जो चीज़ें let go करने की ज़रूरत है वो let go करो। ओके, एंड शांति को चूज़ करो, पीस को चूज़ करो, बिल्कुल। ओके, रिलैक्सिंग एनर्जीज में रहो।
और यहाँ से देख लेते हैं गाइस और क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। मास्टर बुद्धा है गाइस आपके लिए। इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं गाइस आपकी अवेयरनेस ओके डीप कनेक्शंस आपके क्रिएट होते हुए दिख रहे हैं आपको कहा जाए ट्रस्ट करो अपने अंतर मन के ऊपर, अपने इनर वॉइस के ऊपर। एंड होली एमेथिस्ट की एनर्जी डिवाइन अल्केमी की एनर्जीज हैं okay move beyond current challenges okay अपने जो आपकी लाइफ में समय करंट चैलेंजेस चल रहे हैं ना, उससे मूव ऑन करो ओके एंड फोकस करो on what you desire so focus करो उस इच्छा की जो आपको चाहिए ओके सो यस यहाँ पे जस्ट आपको यही कहा जा रहा है। बाकी आपके लिए ओम मंत्रा चैंट करने के लिए भी एडवाइस है ओके अगर आप चाहते हो ओम मंत्रा चैंट आप जानते हो तो ऑफकोर्स आप ज़रूर करिएगा okay bottom of day guys यहाँ पे सारे पे हैं सेशन की एनर्जीज हैं। Move into your true self अपने ट्रू सेल्फ की तरफ मूव करो। Rise above the darkness light is here okay अपने ट्रू सेल्फ को ढूंढो गाइस उसकी तरफ मूव करो। And definitely rise above the darkness so darkness से ऊपर उठने की कोशिश करो सो दैट लाइट यही है, रोशनी यहीं पे है ओके एनीवेज गाइस कैसी लगी आपको रीडिंग आई होप पसंद ही आई होगी। बाकी मैं मंथली रीडिंग्स भी डाल रही हूँ दिसंबर महीने की, आप वो चेकआउट कर लीजिएगा। एनीवेज गाइस अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe take care bye guys.